अब आज तीन दिन अश्टमी नौमी दस्मी तीन दिन आपको महा सरस्वती मुद्रा करना ये करोगे तो पूरी नवरात्री के आराधना हमने पहले महाकाली मुद्रा किया फिर महालक्ष्मी मुद्रा किया किया न मां, अब आज आपको सरस्वती मुद्रा सीकाता, क्या मुद्रा, बिन ज्ञान भजनन होई गोपाला, ज्ञान पहले जरूरी है, ज्ञान नहीं होगी तो किसका मंत्र बोलेंगे ने, किसका पाठ करेंगे देखो, लेफ्ट हैंड को ऐसे करो, कर लिया, राइट हैंड क उपर ऐसे रखो जैसे कुछ कव्वा रखा हो हाथ में ऐसे दिख रहा है ना ऐसे रखना और अब इस बीच उंगली से उस बीच उंगली को पकड़ना यह महासरस्वती मुद्रा ऐसे बेटा हाथ को सीधा ऐसे पतल की तरह खुला रखो संचालकों के लिए संगीतकारों के लिए कवियों के लिए भाशनकारों के लिए अमृत से भी बड़ा दवई है यह जो करेगा उसकी बानी कभी अटकती नहीं है यह महासरस्वती मुद्रा ह सिकाना एक्जाम में जब भी पढ़ने बैटें दो मिनिट अगर इस मुद्रा को करके फिर पढ़ने लगें कोई भी बात हो सेरिबेल्लम कार्टेक्स बोलने वाले ब्रेइन के पार्ट एकदम सक्रिय होते हैं एक्टिवेट होते हैं पढ़ने वाले बच्चे सबसे हुश्यार बन जाते हैं इस मुद्रा से क्या मुध्रा है ? सर स्ष्वती मुद्रा कौन-कौन गान-गाने वाले बजनकार कौन है ? हाँ बजनकार, संचालग, कताकार, कभिकार, म्यूजिस्यन यह सब सर सरस्वती हाँ वो बोलेगा मेरे को इंगलीश नहीं आता है थाली जो बजा रहा है गाना ये सरस्वती की कृपा वीना किसने लिया हाथ में वो बोलता है उसने भी लिया है उसने क्या रहा है नहीं बेलन मेरे पत्नी ने हाथ में लिया हुआ है बेलन नहीं रहे भाई वीना बोल रहा हूं बेलन तो तेरी पत्नी हाथ में लिया वो तो अच्छा ही की देखो ऐसे बोलो ओम आयम सरस्वत्य ही नमा है ये लेफ्ट हैंड रेना निचे बेटा लेफ्ट हैंड निचे रेना राइट हैंड उपर ऐसे रखना दोनों बीच की उंगली को एक दूसरे पर पकड़ना ये सरस्वती मुद्रा क्या मुद्रा बड़े लोग भी करना इससे क किसी से बात करते हो तो वह बात एकदम आप सटी को और सही कर पाओगे कभी कभी बोलते हो ना आप बात बिगड़ गई मेरी मेरी बात बिगड़ गई बात नहीं बिगड़ेगी जीवन में ये मुद्रा करने वालों बच्चों को स्कूल के बच्चों को खा सिकाना आप इस पार में किसी गिराग से बात करेगा वोई फट करके खुस हो जाएगा यह इस मुद्रा को करके बात करें इसी मुद्रा को करके आप इसमें काम करें प्रमोशन पर प्रमोशन आता ही रहेगा क्या काम नहीं होगा हो सब काम होगा यह क्या मुद्रा है यह सरस्वती मुद्रा है सरस्वती मुद्रा जो तॉट योगा यूट्यूब में देख रहे हैं लेफ्ट हैंड को नीचे रखना एकदम सीधा सपाट राइट हैंड को पहले पांचों उंगली ऐसे करके फिर एक बीच की उंगली से बीच की उंगली को जोडे कैसे करें? बीच की उंगली से बीच की उंगली को जोडे ये सरस्वती मुद्रा है और नवरात्री की अश्टमी में सरस्वती की मुद्रा कर ली उसका तो कल्यानी हो गया